नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल म्यूज़िक एंड टूर्स में। आज Navratri के उपलक्ष्य में मैं आपको Tara Devi Temple, जो कि शिमला में सिचुएटेड है, वहाँ पर Tara Devi माँ के दर्शन करवाऊंगी। इस वीडियो में मैं इस प्लेस से जुड़ी बहुत सारी छोटी-छोटी बातें बताऊंगी, जानकारियाँ दूंगी, इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। Tara Devi Temple यह शिमला सिटी से अराउंड 11 किलोमीटर के डिस्टेंस में है और इसकी हाइट अराउंड 7200 फीट होगी सी लेवल से। शिमला, जैसे कि आप सब जानते हैं, बहुत ही फेमस टूरिस्ट स्पॉट है। सो ऑब्वियसली यहाँ पर आपको हर फैसिलिटी मिलेगी, ट्रेन्स की, फ्लाइट्स की, बसेस की, कैब्स हमेशा आपको अवेलेबल रहेंगे। सो आप दुनिया के किसी भी कोने में हैं, आप शिमला आसानी से पहुँच सकते हैं। एक बार आप शिमला पहुँच जाएंगे तो फिर यहाँ पर अगर आप शिमला बस स्टैंड जाते हैं आईएसबीटी शिमला पे, तो वहाँ से आपको Tara Devi पहुँचने के लिए पहले तो शोघी तक की बस लेनी पड़ेगी। शोघी एक प्लेस है यहाँ पर, वहाँ तक की आपको डायरेक्ट बस मिल जाएगी। शोघी से फिर आपको Tara Devi के लिए भी बसेस मिल जाएंगी। आप चाहें तो वहाँ के लिए कैब भी कर सकते हैं और कैब्स वगैरह ऊपर मंदिर तक, मेन मंदिर तक जाती हैं। बसेस आपको ब्रेक करके, अगर बसेस से जा रहे हैं तो आपको ब्रेक करके जाना पड़ेगा। शोघी से पहले आपको जो Tara Devi एक्चुअली जहाँ से, जहाँ बोर्ड लगा है Tara Devi का कि यहाँ से मंदिर का रास्ता स्टार्ट है, वहाँ तक आपको बस ड्रॉप करेगी। फिर वहाँ से आपको दूसरी बस लेनी पड़ेगी जो कि आपको 2.5 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करके मेन Tara Devi जहाँ टेम्पल सिचुएटेड है वहाँ लेके जाएगी। और ये बसेस हर टाइम चलती रहती हैं, तो आ, इतना टफ नहीं है यहाँ पहुँचना। तो Tara Devi आप वहाँ पहुँच जाओगे और वहाँ दर्शन करना ऑब्वियसली एक टूरिस्ट प्लेस है तो थोड़ी भीड़ तो आपको मिलेगी, बट इतनी नहीं है भीड़ कभी भी, मतलब आपको वहाँ वेट नहीं करना पड़ेगा, चलती रहेगी। और ये मंदिर जो है 7:30 बजे से सुबह खुल जाता है और आपको हर दिन आप यहाँ पर दर्शन कर सकते हैं। Tara Devi जो टेम्पल है ये सेवनटीन सिक्सटी सिक्स में डॉ-, राजा भूपेंद्र सिंह ने, उन्होंने बनवाया था। राजा भूपेंद्र सिंह को एक्चुअली माता तारा ने दर्शन दिए थे और उनको स्वप्न में बोला था कि वो एक ऐसा मन, उनका मंदिर बनवाएं सो that भक्तजन जो हैं उनको दर्शन, उनके, उनकी ब्लेसिंग्स मिल पाए। तब राजा भूपेंद्र जी ने, भूपेंद्र सिंह जी ने इस मंदिर की स्थापना की थी। ऐसे भी मान्यता है कि एटीन्थ सेंचुरी में वेस्ट बंगाल से, वेस्ट बंगाल में भी Tara Devi Temple है जो कि एक बहुत ही फेमस शक्तिपीठ है। तो ऐसा भी मान्यता है कि एटीन्थ सेंचुरी में Tara Devi.
चलो चलो चलो।
और वो वहाँ से मतलब वेस्ट बंगाल से हिमालय में देवी आई है। एस Tara Devi तारा टेंपल की अगर आप इम्पोर्टेंस हिंदू हिंदू रिलीजन के, हिंदू रिलीजन के अगर आप कंटेक्स्ट में देखते हैं तो Tara Devi को ग्रेट विजडम गॉडेस बोला जाता है और गॉडेस ऑफ़ स्टार्स भी बोला जाता है। ऐसा लोग मानते हैं कि वो हमें, वो तारों की देवी है और वो हमें ऊपर से आसमान से, स्काई से वो हम पे नज़र रखती है और हमारी, हम पे ब्लेसिंग्स वो शावर करती हैं। ऐसी भी लोगों की मान्यता है। और Navratri में हमें Tara Devi जाने का मौका मिला। बहुत ही सुंदर नज़ारा था। थोड़ी सी हमें भीड़ मिली, बट भीड़ इतनी ज़्यादा नहीं थी मतलब हमें इतना वेट भी नहीं करना पड़ा। अराउंड टेन फिफ्टीन मिनट्स हम लाइन में खड़े थे। उसके बाद हमें मंदिर में बहुत अच्छे से दर्शन हुए। जैसे आप देख सकते हो सामने मंदिर परिसर पूरा वीडियो में आप देख सकते हो, मैंने पूरा ये व्यू लिया है। और क्योंकि ये और हिमालय में स्थित है तो सारी व्यूज़ बहुत ही सुंदर हैं, आप देख सकते हो पहाड़ियों के व्यूज़ आते हैं। और वहाँ पर Tara Devi में लंगर भी चलते रहते हैं, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हो, हमने लंगर भी यहाँ पर खाया। तो यहाँ पर कंटिन्यूस लंगर पड़ते रहते हैं, आपको प्रॉपर हिमाचली धाम खाने को मिलेगी पत्तों में। बहुत ही अच्छा सिस्टम है। ये क्या करते हैं, पहले थोड़ा चावल सर्व करेंगे, फिर उसके साथ एक सब्जी, फिर देन अगेन ये फिर थोड़ा चावल लाएँगे और सब्ज़ी देंगे। मतलब खाने में आपको बहुत सारी सात आठ सब्जियाँ परोसेंगे, धाम आपको प्रॉपर खाने को मिलेगी। उसके बाद हम Tara Devi के आसपास के एरिया को हमने एक्सप्लोर किया तो हाँ हमने वहाँ पर मार्केट एरिया देखी। मार्केट एरिया काफ़ी मतलब वेल इस्टेब्लिश्ड मार्केट था, काफ़ी सारी चीज़ें उसमें अवेलेबल थी, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हो। बहुत ही बड़ा मार्केट था, हर टाइप की फैसिलिटी थी, आपको खाने के स्टॉल्स मिलेंगे, आपको अगर कुछ घर के लिए सामान लेना है वो भी मिलेगा, आपको अगर कपड़े लेने हैं कपड़ों से लेकर हर चीज़ अवेलेबल थी जहाँ तक मैंने देखा। मतलब काफ़ी अब ये लंबा वीडियो है, आप देख सकते हैं, मैंने एक अच्छा खासा वीडियो बनाया है, हर टाइप के पकवान आपको मिल रहे थे। एक्चुअली Tara Devi टेंपल जो है उससे 250 मीटर की दूरी पे दूधाधारी माता का टेंपल भी सिचुएटेड है। तो हम जब Tara Devi टेंपल से उस रास्ते पे दूधाधारी माता के दर्शन के लिए चले तो रास्ते में हमें ये पूरा बाज़ार, पूरा सेटअप मिला। यहाँ पर झूले भी थे, मेला टाइप का पूरा माहौल था। आप देख सकते हैं सारे कपड़े कितने टाइप के घर के लिए आपको ट्रेडिशनल वियर, होम वियर, हर टाइप के कपड़े मिलेंगे। बर्तन, ज्वेलरी, ये देखो झूले भी हैं यहाँ पर बच्चों के एंटरटेनमेंट के लिए। तो काफ़ी उत्सव मतलब अच्छे से ये Navratri सेलिब्रेट कर रहे थे, काफ़ी चहल पहल थी। और इसी चहल पहल, इसी मार्केट को आ, हमने पूरा एक्सप्लोर किया और दूधाधारी देवी जो मंदिर है उसकी ओर हम बढ़े। जो दूधाधारी देवी का मंदिर है, यहाँ से आप अगर दूधाधारी दूधाधारी माता के टेंपल से पचास मीटर चलोगे तो आपको वहाँ से एक शॉर्टकट मिलेगा जो आपको डायरेक्ट शोगी, अगर आप थोड़ा सा आपको अच्छा लगता है थोड़ा ट्रैक करना या फिर चलना तो आप वहाँ से ही डायरेक्ट शॉर्टकट ले सकते हो और शोगी तक आप माउंटेन्स में थोड़ा ट्रैकिंग की फीलिंग लेते हुए आप डायरेक्ट वहाँ पहुँच सकते हो। कई लोग ऐसा करते हैं because उनको मतलब अच्छा लगता है ट्रैक करना और क्योंकि बसेस में तो बसेस में आपको पता ही है, जैसे ये जो आपको रास्ता दिख रहा है ना नीचे से, जो मैं आपको दिखा रही हूँ वीडियो में, साइड से ही रास्ता गया है, साइड से सीढ़ियाँ गई हैं जो आप ये देख रहे हो, वहाँ से आपको शॉर्टकट डायरेक्ट शोगी तक का मिलेगा। तो ये पूरा मार्केट परिसर था, आप इसको एक्सप्लोर कर सकते हो। यहाँ पर काफ़ी टाइप की चीज़ें थी। अब देखो यहाँ पर बच्चों के खिलौने भी हैं हर टाइप के, आपको गॉगल्स वगैरह भी मिल रहे हैं, थोड़ी बहुत ज्वेलरी भी है। ये सामने जो आपको दिख रहा है ये दूधाधारी देवी का भी आपने जो जस्ट देखा, मतलब मंदिर है ये सामने जो आपको जस्ट सामने दिख रहा है। तो फिर इसके बाद हम दूधाधारी देवी के टेंपल में गए और वहाँ भी हमने माता रानी के दर्शन किए। ये टेंपल था। इस तरह से हमने Tara Devi के साथ साथ दूधाधारी माता के भी दर्शन कर लिए। इसके अलावा Tara Devi से 2.5 किलोमीटर अगर आप और चलो तो यहाँ पर बटुक भैरव जी का बहुत ही प्रसिद्ध टेंपल है, शिव टेंपल है, तो आप वहाँ भी जा सकते हो दर्शन करने। ये दूधाधारी टेंपल के आसपास का पूरा एरिया है, ये हम दूधाधारी मंदिर तक पहुँच गए हैं। और ये देखो सारी तरफ आपको कितना अच्छा, क्योंकि ऑब्वियसली ये शिमला है, हिमालय पे स्थित है ये टेंपल, तो आप समझ सकते हो कि सीनिक ब्यूटी भी कितना ज़्यादा इसमें रोल प्ले करती है, इस मंदिर की खूबसूरती और बढ़ाती है। मतलब कह सकते हो कि माता का भवन ऊंचे पहाड़ों पे है, पर बहुत ही सुंदर भवन है। आप दूधाधारी मंदिर ये देखो, आपको पूरा इसको इसको श्रीमती प्रतिभा सिंह ने इन्होंने स्थापित किया था। ये हम मंदिर के अंदर अब प्रवेश कर रहे हैं। एक्चुअली मंदिर के अंदर ना ही Tara Devi मंदिर के अंदर ना ही दूधाधारी देवी के अंदर कैमरा ले जाना अलाउड है, इसलिए हम आपको अंदर के दर्शन नहीं करा सकते हैं, बट बाहर बाहर से आपको एक दर्शन कराया। उसके बाद हम जो है वापस हमने आने के लिए हमने जो है एक शॉर्टकट लिया, क्योंकि हमें बसेस नहीं मिली थी टाइम पे। फिर हमने सोचा कि लेट्स हम भी थोड़ा ट्रैक कर लेते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, हम ट्रैकिंग करते हुए जो है हम नीचे आए और किन किन रास्तों से आए, जंगल के रास्तों से आए, रेल की पटरियों से आए, आप जैसे कि देख रहे हो हमारे साथ और भी लोग थे। सो हमने वो भी एक्सपीरियंस किया, ट्रैक का भी एक एक्सपीरियंस हो गया, ट्रैक वाली फीलिंग आई।
ज़्यादा लंबा नहीं, ढाई तीन किलोमीटर का ट्रैक था। उसके बाद हमें जो है आ, सड़क मिल गई और फिर हम जो है सड़क से होते हुए जो एंट्रेंस था Tara Devi का, जिस जो अराउंड 2.5 किलोमीटर है मेन मंदिर से, जहाँ से हमें, जहाँ पर हमने, हमें पहली बस हमने जहाँ जहाँ पर हमें पहली बस ने छोड़ा था और फिर वहाँ से हमने छोटी बस ली थी। तो ये देख रहे हो, ये जो आपको दिख रहा है ना होर्डिंग, यहाँ पर, यहाँ तक हम पहुँच गए। फिर उसके बाद हम जो है बस हमें नहीं मिली, बट हमारा और वॉक करने का मन था तो हमने थोड़ा आगे का एरिया और एक्सप्लोर किया। और जैसे आप देख रहे हो आर्यन विलास, बहुत सारे रास्ते में ही आपको विला मिल जाएँगे, होम स्टे मिल जाएँगे। सो अगर कोई आ, आ रहा है बाहर से, काफ़ी दूर से, आ, और उसको एक्सप्लोर करना है इस पूरे एरिया को, तो वो यहाँ स्टे भी कर सकता है, आराम से आपको स्टे मिल जाएँगे। Tara Devi टेंपल के आसपास आपको बहुत सारी और भी फेमस जगह घूम सकते हो आप, जैसे दूर से आ रहे हो, जैसे कुफरी है, द मॉल रोड है, फिर उसके बाद आपको जाखू टेंपल जो कि बहुत ही famous टेंपल है, यहाँ का दशहरा बहुत famous टेंपल है, वो भी यहाँ से बहुत ही पास आपको मिल जाएगा। आप ये सब प्लेसेस भी आराम से एक्सप्लोर कर सकते हो, आप रिच जा सकते हो। हमने जो रूट लिया था, हमने एक्चुअली समर हिल, दूसरा आपका रास्ता अगर आप बस से नहीं जाना चाहते और टॉय ट्रेन का भी सफ़र करना चाहते हो, तो हमने क्या किया था, हमें तो टॉय ट्रेन में भी जाना था, तो हम समर हिल एक जगह है शिमला में, तो समर हिल के लिए आपको आसानी से बस स्टैंड से बस मिल जाएगी। वहाँ से हमने जो है टॉय ट्रेन पकड़ी थी। अभी आपने जैसे देखा भी था थोड़ी देर पहले वो स्टेशन, ये स्टेशन आप देख रहे हो, यहाँ पर हमें, हमने टॉय ट्रेन पकड़ी थी समर हिल रेलवे स्टेशन से, और डायरेक्ट हमें Tara Devi जो रेलवे स्टेशन है वहाँ पर हमें ड्रॉप कर दिया। जैसे कि आप देख रहे हो ये आ रही है टॉय ट्रेन। अच्छा है टॉय ट्रेन में भी अगर आप ट्रेवल करो, ये भी एक अच्छा आइडिया है कि आप समर हिल से टॉय ट्रेन ले लो और डायरेक्ट Tara Devi स्टेशन पे उतरो, और आप इस तरह से आप रास्ते भर पूरा शिमला का जो भी व्यू है वो एंजॉय करते हुए जा सकते हो। ये देखो आप, ट्रेन आ रही है, ब्रिटिश पीरियड की याद दिलाती है। तो हमने इस ट्रेन को बोर्ड किया था और आफ्टर that हम Tara Devi temple sorry Tara Devi station पहुँचे और फिर वहाँ से हमने आगे का रास्ता लिया शोगी और जैसे। सो ये रूट भी आप फॉलो कर सकते हो, समर हिल से टॉय ट्रेन ले लो और फिर उसके बाद आगे का रूट जैसे मैंने बताया वैसे ही सेम फॉलो करना है। सो, इस Navratri के उपलक्ष्य में हमें Tara Devi के दर्शन हुए, हम इसके लिए माता का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। आप भी इस प्लेस पे ज़रूर जाएं और और भी कोई जानकारी अगर आपको चाहिए, कोई एक्स्ट्रा आप सवाल पूछना चाहते हैं, आप कमेंट बॉक्स में मुझसे ज़रूर पूछें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। नमस्ते।